नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy crypto MINTOO में। आप देख रहे होंगे इंटरेस्ट रेट आ गया है और वही अपना 50 पॉइंट बेसिस पर बढ़ाया गया है। तो ये जो अनुमान था वही हुआ, ये ऐसा नहीं कि कुछ ऊपर गया या नीचे गया, इसी का अनुमान था कि जो है 50 बेसिस पर एक तरह से इंटरेस्ट रेट आएगा, तो वही एक तरह से आया भी है और ये एक तरह से अनाउंस इसका हो चुका है। आप देख रहे हो the US Federal Reserve has hike the benchmark interest rate by 50 basis point which is in line with analysts expectation, यानी कि यही हम लोगों की उम्मीदें थी जो हम सोच रहे थे और उतना ही उन्होंने बढ़ाया है। कहीं ना कहीं जो है आ, एक तरह से देखा जाए तो कुछ हालात सही हैं तभी ऐसा हुआ है। अगर हालात अच्छे ना होते तो शायद ऐसा ना होता, लेकिन ये हुआ जैसे ही ये इंटरेस्ट इन्होंने जो अपना अनाउंसमेंट किया उसके बाद देखिए बीटीसी जो है 18,373 तक जो है ऊपर गया, लेकिन उसके बाद इसमें डाउनफॉल शुरू हुआ। अब ये डाउनफॉल क्यों आया ये तो देखिए अब जैसे जैसे वक्त बीतेगा पता चलेगा कि वैसे इसमें एक बार को जो है 18,300 तक गया, लेकिन फिर भी जो उम्मीद थी वहाँ तक बीटीसी ऊपर नहीं गया, क्योंकि उम्मीद ये थी कि शायद 19,000 के लेवल को टच करेगा, लेकिन एक झटके में ऊपर गया और एक झटके में ही बीटीसी नीचे आ गया। तो इंटरेस्ट रेट तो देखिए जो उम्मीद थी वैसा ही आया, तो ये तो कहीं तक एक तरह से पॉजिटिव चीज़ रही। अब चलिए थोड़ा सा देखते हैं मार्केट में क्या हाल है। अब यहाँ पर देखिए आप बीटीसी अभी फ़िलहाल जो है 17,910 डॉलर पे चल रहा है, लेकिन यहाँ आप देख रहे होंगे 18,300 तक गया, लेकिन वहाँ से सीधा डाउनफॉल नीचे। कहीं ना कहीं जो अपने यूएस के स्टॉक मार्केट्स हैं उनमें भी गिरावट है, यानी कि जो पॉजिटिव माहौल दिखना चाहिए था वो शायद कहीं नहीं दिखा। तो इस वजह से जब स्टॉक मार्केट गिरे तो देखिए अपना cryptocurrency मार्केट भी नीचे गिरा। देखिए एक सीधा स्पाइक था, ऊपर गया 18,300 और वहाँ से फिर सीधा नीचे। तो जो बीटीसी जब नीचे गिरा तो वही हाल फिर सब में रहा। देखिए यहाँ पर हम डॉज कॉइन को आपको दिखाते हैं और ये डॉज कॉइन का प्राइस देखिए सीधा नीचे, यानी ऊपर और ऊपर के बाद सीधा नीचे। तो सबका ग्राफ एक तरह से वही शो कर रहा है कि ये ऊपर गया और ऊपर जाने के बाद तुरंत नीचे आया। तो कहीं ना कहीं स्टॉक मार्केट जो गिरे उसकी वजह से ये सब हुआ है। देखिए शिबा इनु का प्राइस भी नीचे गया है और अभी करंट में जो है five time zero nine zero one चल रहा है, जो हो सकता है कि अभी ये एट की सीरीज में चला जाए। तो कहीं ना कहीं मार्केट पे वो जो इम्पैक्ट हम देख रहे थे वो नहीं आया है। एक अच्छी उम्मीद, एक रैली की उम्मीद थी कि जब इंटरेस्ट रेट जो है अगर 50 बेसिस पे आया तो एक अच्छी रैली देखने को मिलेगी, लेकिन वो कहीं भी अभी ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। मे भी हो सकता है कल शायद इसमें कुछ असर दिखाई दे, या हो सकता है आज कुछ दोपहर के बाद यानी कुछ वो कहते हैं कि बारह चौबीस घंटे बाद शायद कुछ नज़र आए, लेकिन फ़िलहाल तो वो जो रैली देखना चाह रहे थे हम लोग वो इसमें ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा है। और मैं अगर आपको यहाँ पर दिखाता हूँ bnb, तो जैसे देखिए सब में क्रैश आया, उसी तरीके से bnb भी फ़िलहाल जो है 269 डॉलर पे चल रहा है और ये भी इसमें भी थोड़ा सा भी गिरावट है। तो गिरावट कुल मिला के सब में ही है। जब बीटीसी नीचे गिरा तो सब प्राइस जो है ऑलरेडी गिरे। जो हम लोग उम्मीद कर रहे थे वो मार्केट में हमें उम्मीद देखने को नहीं मिली है। मार्केट कैप भी देखिए अभी 870 बिलियन का है, तो मार्केट कैप तो जब मार्केट में ही नहीं कुछ बढ़ा तो देखिए मार्केट कैप कैसे बढ़ेगा। तो वही चीज़ कहीं ना कहीं हमें थोड़ा सा ये यहाँ पर कहेंगे ना अचंभे की तरह हो गया कि भाई जब इंटरेस्ट रेट कम आया तो फिर मार्केट को थोड़ा सा बूम दिखाना चाहिए था, तो वो कहीं ना कहीं इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि स्टॉक मार्केट भी क्रैश हुए। तो स्टॉक मार्केट क्रैश हुए इस वजह से cryptocurrency भी उतना उछाल नहीं ले पाई। तो चलिए देखते हैं फिर आगे जो भी होगा, एक नया अपडेट आप आगे देते हैं जो भी कुछ करंट में मिलता है तो, कि आखिर इतना ये क्रैश क्यों हुआ। और मिलते हैं नए अपडेट के साथ। नमस्कार।